खबर अजमेर के नसीराबाद से है जहां चावनी परिशद के ओर सेक्षित्र में दवाकाच छिड़काव कराय जा रहा है। चावनी परिशद के अधिशासी अधिकारी अर्विंद नेमा ने ये बताया कि कजबे में कोरोना संक्रमन को रोकने के लिए हर संभव प्रयास की जा रहे हैं इसके लिए घर घर दवाकाच छिड़काव भी करवाय जा रहा है। संस्कृती युवा संस्ता के और से पुलिस मुख्याले को हाद से बने हुए कपड़े के मास्क भिंट के गए। कोरोना वाइरस की जंग में जुटे हुए पुलिस कर्मियों के लिए संस्कृति युवास संस्था के प्रतिनीधी मंदल ने दीजीपी भुपेंद्र संग्यादव को 500 मास्क भेंट किये और साथी संस्था के प्रतिनीधी तरुन भारती और दिनेश शर्मा ने संस्था की ओर से लॉकडाउन के दोरान चलाई जा रही विभिन परोग कारी गतिविधियों के बारे में भी डीजीपी को अफ़गत करवाया तरुन भारती ने ये बताया कि वो अब तक करीब 50,000 मास्क पुलिस कर्मियों और साथी कोरोना वाइरस की जंग में जुटे हुए अन्य लोग कि अब तक लगबक 50,000 माक्स हस्त निर्मित कपड़े से बना के हम बिबिरी छेत्रों में दे रहे हैं हमने आज श्रीमान डीजीपी साब को बेट किये इसी क्रम में हमने लगातार हम पुलिस विभाग में और स्वास विभाग में और कच्छी बस्तियों में और जहां पे भ जगे हम कोशिश कर रहे हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा निश्वल का मास्क वित्रन कर सकते हैं और इसी के साथ इस बुलिटन में फिल हाल के लिए इतना ही देश और दुनिया